हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ व्रत में खाई जाने वाली Sama ke chawal ki kheer की रेसिपी शेयर करेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया और मलाईदार हमारी खीर बनकर तैयार हुई है। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने आधे कप से थोड़ा कम Sama का चावल लिया है। अगर इसे माप से नापा जाए तो ये छः बड़े चम्मच चावल है। सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसमें चावलों को डालेंगे। ये देखिए, हम आपको बता देते हैं कि इस तरह से ये चमा का चावल होता है। बहुत ही छोटा-छोटा दानेदार ये चावल होता है। ये व्रत में खाया जाता है। सबसे पहले इसे हम पानी डालकर अच्छे से दो से तीन बार साफ कर लेंगे। अब इसको हम 20 मिनट के लिए भिगो कर रख देते हैं। इधर हमने आधा लीटर दूध लिया है। दूध को हम गर्म करते हैं। आप इसे किसी भी दूध में बनाकर तैयार कर सकते हैं। हमने यहाँ पर गाय का दूध लिया है। अगर आप फुल क्रीम दूध में बनाएंगे तो इसका रिजल्ट और भी बढ़िया आएगा। ये देखिए दूध हमारा गर्म होने लगा है। अब इसमें हम चावलों को डाल देंगे और इसे चलाते हुए हम पकाएंगे। चम्मच को आप बर्तन की तली तक चलाते हुए पकाइए, जिससे खीर हमारी नीचे लगे नहीं। और यदि खीर नीचे लग जाएगी तो ये जल जाती है, इसलिए आप इसे बीच में चलाते हुए पकाइए। बहुत जल्दी ये खीर गाढ़ी होने लगती है। ये देखिए खीर हमारी काफ़ी गाढ़ी सी होने लगी है। गैस की फ्लेम इस समय आप लो कर दीजिए और इसे पंद्रह मिनट तक आराम से पकने दीजिए। चीनी डाल देंगे। यहाँ पर हमने चार बड़े चम्मच चीनी डाली है। आप चीनी स्वाद के अनुसार डालिएगा। चलाते हुए चीनी को भी मिक्स करेंगे। लो फ्लेम पर अब हम खीर को पकने देंगे। अब इसमें कटे हुए काजू, बादाम और किशमिश डालेंगे। ये चार पांच इलायची है जिनको हमने कूट लिया था। साथ में इसमें आप मखाने भी डाल दीजिएगा। चलाते हुए दो मिनट के लिए हम और इसे पका लेंगे, जिससे जो हमने ड्राई फ्रूट डाले हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। और ये देखिए खीर हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई। अब इसे हम ढक देते हैं। पाँच मिनट बाद हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए पहले से खीर काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। ये देखिए, और देखने में ही ये खीर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है। चलिए तो एक बाउल में इसे हम सर्व कर लेते हैं।
खीर हमने बाउल में सर्व कर ली है। अगर आप इसे ठंडा खाना चाहते हैं तो आप इसे एक घंटे के लिए फ्रीजर में रख दीजिए। ऊपर से हम इसमें थोड़े से बादाम और थोड़े से पिस्ता से गार्निश कर देंगे। और लीजिए, हमारी बढ़िया मलाईदार खीर बनकर तैयार हो गई। इससे हमने सिर्फ 20 मिनट में बनाकर तैयार कर लिया है। तो कैसी लगी आपको हमारे खीर की रेसिपी, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.